Hello everyone, welcome to PHARMAROCKS YouTube channel. PHARMAROCKS के यूट्यूब एजुकेशनल चैनल में आपका स्वागत है। आज के VIDEO LECTURE में हम डिटेल में स्टडी करेंगे SERRATIOPEPTIDASE TABLET के बारे में। तो हम सीखेंगे उसके बेसिक यूज़ के बारे में, साथ ही जानेंगे उसके वर्किंग के बारे में, मैकेनिज्म के बारे में, उसके क्या SIDE EFFECTS वगैरह डेवलप होती है और डेली DOSE वगैरह क्या होता है, वो सब सीखेंगे हम ये VIDEO LECTURE के अंदर डिटेल में। तो expert lecture by AMAR SIR, ASSISTANT PROFESSOR and FOUNDER of PHARMAROCKS. Thank you for being PHARMAROCKS family. Updated रहिए फार्मा नॉलेज के साथ। एक्सेस करिए study material, test series and VIDEO LECTURE PHARMAROCKS के ऐप ऊपर। और अब आप disease and medicine related course भी PHARMAROCKS के ऐप ऊपर एक्सेस कर पाओगे, वो भी अफोर्डेबल प्राइस के अंदर, जिसके अंदर आप दवाइयों की जानकारी पाएंगे सरल भाषा में कि मेडिसिन रिलेटेड आपको लेक्चर मिलेंगे, साथ ही साथ उनके पीडीएफ एंड पीपीटीज भी आप एक्सेस कर पाओगे PHARMAROCKS की ऐप ऊपर। तो अभी डाउनलोड करिए PHARMAROCKS और सीखिए अलग-अलग मेडिसिन और उनके बेसिक यूज़ के बारे में। तो study material, test series and VIDEO LECTURES के लिए डाउनलोड करिए PHARMAROCKS. Android user Android app download कर सकते हैं, आईफोन यूज़र ऐप स्टोर से। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे, या फिर कोई भी क्वेरी हो तो ये नंबर पे आप व्हाट्सएप जो है वो कर सकते हैं। तो अब जानते हैं SERRATIOPEPTIDASE TABLET के बारे में। तो ये मेडिकेशन जो है वो प्रिस्क्रिप्शन बेस्ड मेडिकेशन कहा जाता है कि सेराटियोपेप्टिडेज के आप यहाँ पे टैबलेट का, अ, बॉक्स देखोगे तो आप चेक करोगे कि यहाँ पे लिखा हुआ है आरएक्स। तो आरएक्स का मतलब होता है कि प्रिस्क्रिप्शन बेस्ड मेडिकेशन, मतलब कि आपको प्रिस्क्रिप्शन लगता है जब भी आपको ये मेडिकेशन को परचेस करनी होती है। फिर सेराटियोपेप्टिडेज क्या है, तो वो एक एंजाइम है कि यहाँ पे जो लिखा है सेराटियोपेप्टिडेज, और यहाँ पे भी आप देखो, अ, सेराटियोपेप्टिडेज के 10 मिलीग्राम के ये टैबलेट है। तो सेराटियोपेप्टिडेज एक एंजाइम है और उसके पास एंटी इन्फ्लेमेटरी एक्शन है, जिसके कारण ये मेडिकेशन जो है वो पेन की जो दर्द होता है हमें, साथों साथ जो इन्फ्लेमेशन मतलब कि सूजन होती है उसको ट्रीट करने के लिए यूज़ की जाती है। और उसके साथ साथ जो जितने भी अलग-अलग inflammation related disease and disorders होते हैं सभी को ट्रीट करने के लिए ये वाइडली यूज़ किया जाता है। तो ये था एक बेसिक इंफॉर्मेशन सेराटियोपेप्टिडेज के बारे में। तो अब आपके माइंड में सवाल ये होगा कि सेराटियोपेप्टिडेज क्या है एक्चुअल में। तो जैसे अभी हमने एक शॉर्ट में सीखा कि सेराटियोपेप्टिडेज एक एंजाइम है, तो कौन से टाइप का एंजाइम है, तो ये एक प्रोटीन टाइप का एंजाइम है कि जिसको कहा जाता है प्रोटियोलाइटिक एंजाइम। तो ये प्रोटियोलाइटिक एंजाइम्स के रोल ऐसे होते हैं कि जो प्रोटीन का जो स्ट्रक्चर होता है उसको ब्रेक डाउन करके लास्ट में बना कर देते हैं हमें अमाइनो एसिड।
तो ये टाइप का ये एंजाइम है, प्रोटियोलाइटिक एंजाइम की जो प्रोटीन का अच्छे से मेटाबॉलिज्म करके एमिनो एसिड जो है वो प्रोड्यूस करता है। और ये एंजाइम को आइसोलेट किया जाता है नॉन पैथोजेनिक एंटेरोबैक्टीरिया, मतलब कि ऐसे माइक्रो ऑर्गेनिज्म की जिसको हम कहते हैं नॉन पैथोजेनिक, मतलब कि ये बैक्टीरिया हमारी बॉडी के लिए यूज़फुल होते हैं, मतलब कि किसी भी तरह की हार्मफुल इफेक्ट हमारी बॉडी पे नहीं होती। साथों साथ ये बैक्टीरिया जो सेराटियो ई फिफ्टीन है कि जो सिल्क वॉर्म के अंदर पाए जाते हैं, उनमें से ये एंजाइम जो है वो आइसोलेट किया जाता है कि यहाँ पे आप देखो कि ये जो स्ट्रक्चर आप देख रहे हो ये वाला, तो ये जो है वो सेराटियोपेप्टिडेज का स्ट्रक्चर है और ये सेराटियोपेप्टिडेज एंजाइम प्रोटीन को कन्वर्ट कर देता है एमाइनो एसिड के अंदर। और जब आप उसको माइक्रोबायोलॉजी के अंदर डेवलप करते हैं तो इस तरह से आप जो है उसके आइसोलेट हुई कॉलोनीज वगैरह जो है वो देख कर देख पा सकते हैं कि जिसमें से ये एंजाइम को जो है वो अच्छे से आइसोलेट किया जाता है। तो ये जो माइक्रो ऑर्गेनिज्म है वो आइसोलेट की गई थी 1916 में, और कि जो सिल्क वॉर्म हम कहते हैं कि बॉम्बिक्स मोरी की, यहाँ पे आप ये देख सकते हैं कि ये जो वॉर्म्स आप देख रहे हैं जिसको कहा जाता है सिल्क वॉर्म की, ये जो डायग्राम के अंदर आप देख रहे हैं, तो ये सिल्क वॉर्म के जो इंटेस्टाइन के अंदर ये एंजाइम जो है वो प्रेजेंट होते हैं कि serratiopeptidase is present in the silk worm intestine की। ये जो सिल्क वॉर्म आप यहाँ पे देख रहे हैं इसके इंटेस्टाइन के अंदर ये सेराटियोपेप्टिडेज एंजाइम जो है वो प्रेजेंट होता है। तो ये माइक्रो ऑर्गेनिज्म को यूटिलाइज करके आगे जाके जो है वो ये एंजाइम एक्सट्रैक्ट किया जाता है। तो जो ये सिल्क वॉर्म है वो यूज़ करते हैं जो कोकुन्स जो होते हैं उसको डिसॉल्व करने के लिए ये एंजाइम को जो है वो यूज़ करते हैं। एंड सेराटियोपेप्टिडेज जो है वो प्रोड्यूस किया जाता है प्यूरिफिकेशन से from the culture of Serratia E fifteen bacteria. तो ई फिफ्टीन जो है सेराटियो के, उसमें से आइसोलेट करके सेराटियोपेप्टिडेज एंजाइम जो है वो आइसोलेट किया जाता है। तो सिंपली ये एंजाइम जो है वो नेचुरली कहाँ पे होता है, तो जो सिल्क वॉर्म होते हैं कि जिनको हम कहते हैं बॉम्बिक्स मोरी, तो उनके इंटेस्टाइन में ये एंजाइम जो है वो प्रोड्यूस होता है कि जो ये प्रोड्यूस करते हैं अपने कोकुन्स वगैरह को डिसॉल्व करने के लिए। तो अब समझते हैं उसके बेसिक यूज़ के बारे में कि कौन से अलग अलग मेडिकल कंडीशन में सेराटियोपेप्टिडेज के जो टैबलेट है वो यूज़ किए जाते हैं। तो सबसे पहला जो हम कोई बेसिक यूज़ हम समझे तो जितने भी अलग अलग पेनफुल कंडीशन है उसके इलाज में ये मेडिकेशन यूज़ की जाती है। और पेन होने का रीज़न खासकर होता है सूजन होना। जैसे कि आप देखो ये नॉर्मल हमारा हाथ है और जब आप रूमेटॉइड आर्थराइटिस में किसी पर्सन के हाथ देखो तो वहाँ पे जो जॉइंट्स है वहाँ पे सूजन देखने को मिलती है। फिर ये जो पर्सन है उसको बैक पेन जैसा फील हो रहा है कि पीछे कमर दर्द जैसा हो रहा है कि जिसको हम बैक पेन कहते हैं। तो बैक पेन की जो कमर दर्द हम कहते हैं उसके इलाज में भी सेराटियोपेप्टिडेस के टैबलेट यूज़ किए जाते हैं। फिर ऑस्टियो आर्थराइटिस जी की जो हम कंडीशन कहते हैं, साथों साथ जो रूमेटॉइड आर्थराइटिस मतलब कि जॉइंट रिलेटेड जितने भी पेन के जो कंडीशंस प्रोड्यूस होती है, ऑस्टियोपोरोसिस की जो यहाँ पे आपके हेल्दी बोन है वो हो जाता है ऑस्टियोपोरोसिस के अंदर पोरस, कि जिसके अंदर हॉल देखने को मिलते हैं, कैविटीज़ जो है वो ज़्यादा देखने को मिलते हैं, ऐसे बोन हो जाते हैं और ऐसे बोन्स आसानी से ब्रेक हो जाते हैं। तो ऐसे लोग भी सेराटियोपेप्टिडेस के टैबलेट यूज़ करते हैं सूजन और पेन को कम करने के लिए। फाइब्रोमाइग्लिया के जो पेशेंट होते हैं वो भी यूज़ करते हैं कि जिसको कहा जाता है कि मस्कुलोस्केलेटल पेन, कि आपके मसल्स और स्केलेटल मतलब कि आपके बोन में भी पेन हो रहा है आपको, साथ ही साथ आपके मसल्स में भी पेन हो रहा है कि जहाँ पे मसल्स एंड बोन वगैरह एक दूसरे के साथ जॉइंट होते हैं तो वहाँ पे आपको पेन होता है मस्कुलोस्केलेटल पेन की, जिसको मेडिकल टर्म में कहा जाता है फाइब्रोमाइग्लिया। तो ये सभी कंडीशन को ट्रीट करने के लिए यूज़ किया जाए। जैसे कि यहाँ पे आप देखो कि ये है रूमेटॉइड आर्थराइटिस की जिसके अंदर जो ये आप जॉइंट्स देख पा रहे हैं, तो जॉइंट्स जो है जहाँ पे कि चाहे आपके फिंगर्स के जॉइंट्स है या फिर आपके लेग्स के जितने भी अलग अलग जगह पे जॉइंट है, तो आर्थराइटिस के अंदर इस तरह से जो ये वाला आप देख रहे हैं कि जो नॉर्मल जॉइंट्स है, नॉर्मल के कंपेयर में वहाँ पे सूजन देखने को मिलती है, इन्फ्लेमेशन देखने को मिलती है। साथों साथ ऐसे पेशेंट के जिनको कमर दर्द ज़्यादा रहता है, किस तरह से पीछे बैक पेन रहता है, तो ऐसे लोगों के लिए भी ये टैबलेट काफ़ी यूज़फुल है। फिर ये वाले आप जॉइंट्स देखो कि ये है हेल्दी बॉन्स, सॉरी कि ये बॉन हेल्दी है कि जिसके अंदर आ, कोई पोर देखने को मिल नहीं मिल रहे, प्रॉपर बॉन्स की अरेंजमेंट आपको यहाँ पे देखने को मिल रही है। उसी के कंपेयर में आप साइड वाला डायग्राम देखो तो ये ऑस्टियोपोरोसिस कही जाती है कि जिसके अंदर आपके बॉन्स के अंदर ये जो पोर्स है वो क्या हो जाते हैं, काफ़ी इंक्रीज हो जाते हैं। कि पोर तो प्रेजेंट होते ही है हमारे बॉन्स के अंदर, कि ये हेल्दी बॉन्स के अंदर नॉर्मल पोर हम कह सकते हैं कि प्रॉपर अमाउंट में, बट जबकि यही पोर की अमाउंट इंक्रीज होती जाती है तो ये आप देखो पोर्स और ज़्यादा बढ़ रहे हैं और उनके कैविटीज़ भी काफ़ी ज़्यादा बड़ी हो रही है। तो ऐसे कंडीशन को हम कहते हैं ऑस्टियोपोरोसिस। और जब ऑस्टियोपोरोसिस होता है तो पर्सन को पेन काफ़ी फील होता है, वहाँ पे सूजन वगैरह देखने को मिलती है, इन्फ्लेमेशन जो हम कहते हैं। तो ये दोनों को ट्रीट करने के लिए सेराटियोपेप्टिडेस के टैबलेट पेशेंट्स को प्रिस्क्राइब किए जाते हैं। फिर कार्पल टनल सिंड्रोम का जो बीमारी है जिसके अंदर आपको पेन होता है, नंबनेस जैसा फील होता है, टिंगलिंग जैसा फील होता है एंड वीकनेस होती है इन हैंड एंड रिस्ट, कि आपके जो हाथ है तो हाथ में आपको जो है वो द्रुजन आ सकती है, कंपारी आ सकती है, पेन हो सकता है, नंबनेस जैसा फील होने के कई बार आपको कोई सेंसेशन जैसा ना हो ऐसा फील हो, और ये स्पेशली आपके हाथ में होगा या फिर ये रिस्ट के पोर्शन में होगा कि जहाँ पे ये कार्पल लिगामेंट जो है वो प्रेजेंट होते हैं, कि कार्पल लिगामेंट का जो पोर्शन है वहाँ पे जब ये पेनफुल कंडीशन प्रोड्यूस होती है और उसके रिलेटेड जो सिम्टम्स डेवलप होते हैं कि पेन होना, नमनेस होना, तो कि जिसको हम कहते हैं कार्पल टनल सिंड्रोम, तो इसके अंदर होने वाली सूजन और पेन को कम करने के लिए सेराटियोपेप्टिडेस के टैबलेट यूज़ किए जाते हैं। फिर माइग्रेन हेडेक, कि चाहे आपको माइग्रेन हेडेक हो रहा है या फिर टेंशन के कारण कोई हेडेक हो रहा है या फिर आ, किसी भी टाइप का सरदर्द आपको हो रहा है, तो सरदर्द को कम करने के लिए भी ये मेडिकेशन जो है वो यूज़ की जाती है कि सेराटियोपेप्टिडेस के टैबलेट आपको सरदर्द हो रहा है तो भी आप यूज़ कर सकते हैं एज अ पेन किलर। फिर किडनी स्टोन क्या पेन आपको हो रहा है कि किडनी स्टोन जब पास होता है मेडिकेशंस के कारण तो उस वक्त जो पेन होता है उसको टॉलरेट आप नहीं कर पाते, तो वो पेन सेंसेशन को कम करने के लिए, किडनी स्टोन के पेन को कम करने के लिए, या फिर वहाँ पे समझो कि यूरिनरी ट्रैक में कोई सूजन हो रही है तो उसको भी कम करने के लिए ये मेडिसिन यूज़ की जाती है। फिर बॉडी के अंदर आपको पेन हो रहा है कि जब आप एक कॉन्सेप्ट समझो कि जब आपको फीवर है तो फीवर के दौरान कई बार हमें बॉडी पेन होता है, तो वो पेन को कम करने के लिए भी ये सेराटियोपेप्टिडेस के टैबलेट जो है वो यूज़ किए जाते हैं इन कॉम्बिनेशन विथ पैरासीटामोल। तब उसके हम वर्किंग देखें तो सेराटियोपेप्टिडेस जो है वो अलग अलग तरीके से हमारी बॉडी के ऊपर इफेक्ट देते हैं। तो एक उसकी इफेक्ट रहती है ये एंटी इन्फ्लेमेटरी इफेक्ट भी है उसकी कि जो सूजन कम करती है, एनाल्जेसिक इफेक्ट है जिसके कारण वो काम करता है एज अ पेन किलर के पेन को कम करने के लिए पेन किलर के तौर पे भी काम करता है। फाइब्रिनोलाइटिक उसकी एक्शन है, एंटीबैक्टीरियल भी कई बार वो काम करता है। तो ये सभी उसके अलग अलग वर्किंग है। तो एंटी इन्फ्लेमेटरी में हम देखें खासकर तो ये क्या करता है कि as a anti inflammatory agent काम करता है और रेगुलेट करता है इन्फ्लामेटरी साइटोकाइंस को कि जो रिस्पॉन्सिबल बनते हैं सूजन के लिए, एंड क्या करता है जो क्रॉनिक इन्फ्लेमेशन के लिए रिस्पॉन्सिबल बनता है। तो इसकी इफ़ेक्ट को इनहिबिट करेगा ये मेडिकेशन की, जिससे आपकी सूजन कम होती है और उसके कारण होने वाले पेन वगैरह कम हो जाते हैं। और ये मॉडिफाई करते हैं सेल एडेशन मॉलिक्यूल्स की जो गाइड करते हैं इन्फ्लामेटरी सेल्स को to the site of inflammation की जहाँ पे समझे कि आपको ये जगह पे कोई जगह पे इन्फ्लामेशन हुआ है, सूजन हो रही है, तो वहाँ पे जो सेल प्रेजेंट होते हैं कि जो गाइड करते हैं वहाँ पे मॉलिक्यूल्स को प्रॉपर ऐसे केमिकल रिलीज़ करने के लिए कि जो सूजन के लिए रिस्पॉन्सिबल है। तो ये मेडिकेशन जो है वो सेल की जो इफ़ेक्ट होती है उनको मॉडिफाई कर देता है, जिसके कारण आगे जाके आपकी सूजन वगैरह कम हो जाती है। अब समझते हैं उसकी स्ट्रेंथ कि कितनी अलग अलग स्ट्रेंथ में ये मेडिकेशन अवेलेबल है। तो यहाँ पे आप जो उसके मेडिकेशंस देख रहे हैं कि सेराटियोपेप्टिडेस के tablet as per the IP, IP मतलब कि इंडियन फार्माकोपिया, ऐसा एक बुक कि जिसके अंदर प्रॉपर इन्फॉर्मेशन दी होती है कि किस तरह से मेडिकेशन को प्रिपेयर करना है और किस तरह से आगे उसका प्रॉपर यूटिलाइजेशन होना चाहिए। तो एज पर आईपी जो सेराटियोपेप्टिडेस के टैबलेट बनाए जाते हैं, और ये एबोट का जो आप फॉर्मुलेशन देख रहे हैं, बायोसुगनरिल करके जो आप देख रहे हैं कि जो 10 मिलीग्राम के है एबोट का ये फॉर्मुलेशन, उसी तरह से ये लैटिक्स करके भी आप टैबलेट देख रहे हैं कि जिसके अंदर 20 मिलीग्राम जितना कंटेंट है ये सेराटियोपेप्टिडेस का। बट आपको याद क्या रखना है, आपको याद रखना है ये सेराटियोपेप्टिडेस, because आप इंटरनेट के ऊपर जब आप सर्च करोगे सेराटियोपेप्टिडेस तो उसके बहुत सारे अलग अलग ब्रांड्स आपको मिल जाएंगे कि जैसे ही कोई कंपनी चेंज हो जाएगी उसका ब्रांड नेम अलग होगा, because यहाँ पे जो ऊपर की ओर लिखा होता है कि वो उसका मेन केमिकल नेम है कि जो है उसका सॉल्ट कंपोजिशन सेराटियोपेप्टिडेस। यहाँ पे भी आप देखो सेराटियोपेप्टिडेस, बट नीचे जो है उसका ब्रांड नेम होता है कि जैसे ही कंपनी का नाम चेंज होता है कि यहाँ पे एबोट है तो ये बायोसुगानरिल करके बनाता है, जबकि ये यहाँ पे जो जब कंपनी चेंज हो जाती है तो वो लेटिक्स करके बनाती है। तो जब आप ब्रांड नेम सुनते तो उससे आपको अंदाज़ा नहीं लगेगा कि उसके अंदर कौन सा मेडिकेशन है, बट आप डायरेक्टली सेराटियोपेप्टिडेज याद रखोगे तो आपको तुरंत पता चल जाएगा कि ये मेडिकेशन जो है वो यूज़ होती है एंटी इन्फ्लामेटरी, एनाल्जेसिक वगैरह उसके मेन यूज़ है। तो 10 मिलीग्राम और 20 मिलीग्राम दोनों स्ट्रेंथ में ये अवेलेबल है। अब अच्छे से उसके DOSE को समझिए, because dose समझना ज़रूरी है कि कितने DOSE में ये मेडिकेशन सही से यूज़ करनी चाहिए। तो उसका हम रेगुलर DOSE देखें तो 10 मिलीग्राम के जो टैबलेट है वो पेशेंट दिन में 3 बार जो है वो यूज़ कर सकता है। कि यहाँ पे समझो कि आप ये वाला टैबलेट यूज़ करते हैं कि जिसकी स्ट्रेंथ है 10 मिलीग्राम, तो 10 मिलीग्राम का ये जो टैबलेट है वो पेशेंट दिन में 3 बार खा सकता है। किस तरह से, 1, 1 और 1, मतलब कि एक टैबलेट आप मॉर्निंग में खा सकते हैं, एक टैबलेट आफ्टरनून में खा सकते हैं और एक टैबलेट नाइट में। तो मैक्सिमम 3 टैबलेट्स पेशेंट ले सकता है 10 मिलीग्राम के और 3 टाइम्स अ डे। और ध्यान रखना है कि सभी टैबलेट के बीच में 8 आवर्स का गैप रहे। जैसे कि एक टैबलेट आप खाते हैं सुबह 8 बजे, मॉर्निंग में आपने पहला टैबलेट खाया 8 बजे, तो सेकंड टैबलेट आप कब खाओगे, तो एटलीस्ट उसके 8 घंटे बाद आप दूसरी टैबलेट खाओगे। मतलब कि आप जो है वो सेकंड टैबलेट खाएंगे चार बजे के आसपास। तो ये फर्स्ट और दूसरे टैबलेट के बीच में एटलीस्ट एट आवर का जो है वो गैप हो गया। उसी तरह से जब आप तीसरा टैबलेट जब खाते हैं तो ये आपने चार बजे ली तो उसके एटलीस्ट एट आवर्स के बाद, मतलब कि रात को बारह बजे फिर आप ये टैबलेट खा सकते हैं। तो जब आप तीन टैबलेट खाते हैं दिन में तो ध्यान ये रखना है कि प्रॉपर एट आवर्स का गैप जो है वो होना चाहिए बिटवीन ऑल थ्री डोजेस के, जिससे उसकी प्रॉपर इफेक्ट मिले और SIDE EFFECTS जो है वो आपको कम हो। और समझो कि ये कंडीशन जो है वो ज़्यादा पेनफुल नहीं है तो मैक्सिमम दिन में आप दो टैबलेट लोगे तो भी सही रहेगा, because उसका जो डेली DOSE है वो मिनिमम पंद्रह एम जी से लेके maximum sixty M G per day है। कि मिनिमम DOSE की हम बात करें तो पंद्रह मिलीग्राम और मैक्सिमम DOSE की हम बात करें तो ज़्यादा से ज़्यादा पेशेंट जो है वो सिक्सटी मिलीग्राम। सिक्सटी मिलीग्राम तब कि जब आप ट्वेंटी एम जी के जो टैबलेट है कि ट्वेंटी एम जी की टैबलेट दिन में तीन बार लेते हैं तो वो हो जाएगा आपका total sixty M G dose. But इतने ज़्यादा हाई DOSE में लेने की ज़रूरत नहीं रहती, खासकर यूजुअली दिन में आप दो या तीन टैबलेट भी खाते हैं दस मिलीग्राम के तो भी जो है वो इनफ रहता है और उसकी प्रॉपर इफेक्ट आपको मिल जाती है। और ध्यान ये रखना है कि खाना खाने के दो घंटे बाद आपको लेना है कि take it after two hours of meal, मतलब कि आप ब्रेकफास्ट भी करते हैं तो उसके दो घंटे बाद ये मेडिकेशन को लेना चाहिए। एंड जब आप लेते हैं तो समझो कि आप एक या दो वीक के लिए लेते हैं तो वो आपको प्रोवाइड करेगा एंटी इन्फ्लामेटरी एजेंट के तौर पे काम करेगा। और समझो कि चार वीक तक आप यूज़ करते तो वो म्यूकोलाइटिक एजेंट के तौर पे भी ये काम करती है ये मेडिकेशन। तो ये हो गया उसके DOSE की इंफॉर्मेशन। अब समझते हैं उसके कुछ पॉपुलर कॉम्बिनेशन कि आपने ये टैबलेट का आ, शायद देखा होगा कि एबिलिटी करके ये जो टैबलेट है कि जो एबोट ही बनाती है, बट एबोट का जैसे हमने देखा था कि सेराटियोपेप्टिडेस के वो 10 मिलीग्राम की टैबलेट और 20 मिलीग्राम का तो बनाता है, बट ये कॉम्बिनेशन में कई बार होता है पैरासीटामोल के साथ कि ये वाला देखो कि पैरासीटामोल भी है सेराटियोपेप्टिडेस के साथ और डाइक्लोफेनेक पोटेशियम भी है एज अ सॉल्ट कंपोजिशन, जिसका नाम दिया है ये एबिलिटी। तो एबिलिटी तो उसका ब्रांड नेम हो गया, बट उसके साथ ये कॉम्बिनेशन में दूसरे non steroidal anti inflammatory drugs है जैसे कि पैरासीटामोल, डाइक्लोफेनेक, और कई बार डाइक्लोफेनेक ना हो तो आप एसिक्लोफेनेक भी देखोगे ये कॉम्बिनेशन के अंदर कि डाइक्लोफेनेक है या फिर उसके साथ ऑप्शन में डाइक्लो के बजाय हो सकता है एसिक्लो, बट पैरासीटामोल सेराटियो दोनों तो होते ही है। एंड ये कॉम्बिनेशन यूज़ होता है सूजन को कम करने के लिए, पेन को कम करने के लिए और साथों साथ जॉइंट पेन को कम करने के। बट अगर आप समझो कि पॉपुलर रेगुलर ही डोजेस फॉर्म यूज़ कर रहे हैं सिर्फ सेराटियोपेप्टिडेज का, तो ये कॉम्बिनेशन लेने की ज़रूरत नहीं है, because ये कॉम्बिनेशन आप तब लेगो कि जब आपको साथ में फीवर भी है। अगर फीवर नहीं है तो ये पैरासीटामोल या डाइक्लो के कॉम्बिनेशन वाला ये मेडिकेशन यूज़ करने की ज़रूरत नहीं है। सिर्फ समझो कि इन्फ्लामेशन और पेन ही है तो सिर्फ और सिर्फ सेराटियोपेप्टिडेज के जो सिंगल टैबलेट आते हैं, जैसे हमने अभी प्रीवियस स्लाइड में देखा, तो वो टैबलेट जो है वो इनफ रहते हैं। तो ये हो गई कॉम्बिनेशन की स्टडी। अब समझते हैं उसके साइड इफ़ेक्ट। तो साइड इफ़ेक्ट पे ऊपर खास ध्यान देना, because ये नॉलेज होना ज़रूरी है कि कौन से साइड इफ़ेक्ट हो सकते हैं। तो नोजिया वॉमिटिंग तो कॉमन है कि अगर कोई पर्सन हाई डोज में यूज़ कर लेता है तो आपको नोजिया एंड वॉमिटिंग हो सकता है। कई बार स्टमक पेन भी होता है, स्किन के ऊपर रिएक्शंस आ सकते हैं, जैसे कि स्किन के ऊपर एलर्जिक रिएक्शंस के तौर पे रैशेस वगैरह डेवलप हो जाना। कि अगर किसी को हाइपर सेंसिटिविटी है, एलर्जी हो जाती है ऐसे पेप्टाइड एंजाइम्स की, जैसे कि ये सेराटियोपेप्टिडेज है, तो तुरंत उनको लेना बंद कर देनी चाहिए। या फिर कोई लोगों को हायर डोज में लेने से, कि अगर आप उसको काफ़ी हाई डोज में ले लेते हैं तो उस वक्त आपको पेन कम होने के बजाय पेन बढ़ेगा, मसल एंड जॉइंट पेन हो सकता है कि अगर आप हाई डोज में यूज़ कर लेते हैं। पुअर एपेटाइट या फिर एपेटाइट जो है वो आपकी कम हो सकती है, भूख लगना कम हो जाएगा ये मेडिकेशन लेने के बाद। कफ कई बार होता है and blood clotting related disturbance हो सकता है कि जो क्लोटिंग की जो प्रोसेस होती है हमारी नॉर्मल, कि जब भी कोई ब्लड वेसल को इंजरी होती है तो तुरंत वहाँ पे ये प्लेटलेट्स आके ऐसा एक क्लोट बना देते हैं फाइब्रिन के साथ कम्बिनेशन करके। तो ये मेडिकेशन क्या करती है, ये क्लोटिंग को जो है वो प्रिवेंट कराएगा, क्लोटिंग होने नहीं देगा अच्छे से, जिसके कारण आपको हो सकती है ब्लीडिंग। तो ये खास समझिए कि क्लोटिंग नहीं होगा तो ब्लीडिंग ज़्यादा होती रहेगी लंबे समय तक। तो ये खास ध्यान रखना है कि ब्लड क्लोटिंग रिलेटेड आपको कोई प्रॉब्लम है तो ये मेडिकेशन यूज़ नहीं करनी चाहिए कि जो अब समझेंगे हम उसके वार्निंग्स के अंदर। तो serratiopeptidase should not be taken along with blood thinners. Blood thinners मतलब कि जो हमारे ब्लड को पतला करने वाली दवाई है, जैसे कि वारफरिन है और एस्पिरिन, कि जो ब्लड थिनर के तौर पे काम करते हैं कि एस्पिरिन आप लो डोज में जब यूज़ करते हैं 75 एम जी या फिर 150 एम जी के अंदर, तो वो हमारे ब्लड को पतला करती है, ब्लड थिनर्स के तौर पे काम करती है। तो जब सेराटियोपेप्टिडेज आप उसके साथ लोगे तो क्या होगा कि आपका ब्लड जो है वो होगा थिन। अच्छे से कॉन्सेप्ट समझिए, एस्पिरिन वगैरह लेने से ब्लड क्या हो जाएगा, थिन हो जाएगा, पतला होगा। अब साथ में आप ले रहे हैं सेराटियोपेप्टिडेज, तो सेराटियोपेप्टिडेज साथ में लेने से क्या होगा, ब्लड वैसे भी पतला है तो ये पतले ब्लड का जो क्लोटिंग है ये करवा देगा प्रिवेंट, जिससे आपको हो सकता है ब्लीडिंग हो सकता है कि कोई इंजरी होगी तो ब्लीडिंग जो है वो लंबे समय तक चलेगा, तो ये प्रॉब्लम हो सकता है सेराटियोपेप्टिडेज के जो टैबलेट है वो लेने से। तो कभी भी ये कॉम्बिनेशन ना करें कि आपकी समझो कि इस तरह के मेडिकेशन चल रही है कि आप वारफेरिन ले रहे हैं या फिर एस्पिरिन ले रहे हैं, तो तुरंत आपके PHARMACIST या फिर डॉक्टर को बताना चाहिए कि आप ये मेडिकेशन ले रहे हैं, बिकॉज एस्पिरिन और वारफेरिन के साथ ये सेरापेप्टिडेज या फिर सेराटियोपेप्टिडेज इंटरेक्शन कर सकते हैं कि जिससे आपको ब्लड क्लोटिंग रिलेटेड प्रॉब्लम हो सकती है, ब्लीडिंग हो सकती है। तो ये खास ध्यान रखें कि ब्लड क्लोटिंग को डिस्टर्ब कर देता है ये मेडिकेशन। फिर जब आपकी कोई सर्जरी है कि आपने कोई सर्जरी शेड्यूल करवाई है कि आपके एक महीने बाद कोई सर्जरी है, कोई ऑपरेशन है, तो उसके एटलीस्ट दो वीक पहले से ही ये मेडिकेशन को लेना बंद कर दे, बिकॉज सेराटियोपेप्टिडेज आपकी ब्लड क्लोटिंग के साथ जो है वो असर करता है और इसके असर के कारण ब्लड क्लोटिंग अच्छे से नहीं होगा और इंक्रीज हो सकती है ब्लीडिंग कि सर्जरी के दौरान या फिर सर्जरी के बाद आपको ब्लीडिंग हो सकता है कि अगर आप सर्जरी के दौरान भी ये मेडिकेशन यूज़ करते हैं या फिर उसके दो वीक पहले बंद नहीं करते। तो ये खास एडवाइस आप याद याद रखें कि stop using at least two week before a schedule surgery, कि आपकी कोई सर्जरी प्लान है तो उसके दो वीक पहले से ही ये मेडिकेशन को लेना बंद कर दे कि जिससे आपको कोई ब्लीडिंग ना हो ऑपरेशन के पहले या फिर ऑपरेशन के दौरान। तो डिसीज एंड मेडिसिन रिलेटेड जो कोर्स है कि जिसके अंदर आप अलग अलग मेडिसिन्स के बारे में सीखते हैं, उनके पीडीएफ एक्सेस कर पाओगे, PPTs, video lecture affordable price के अंदर PHARMAROCKS की ऐप ऊपर तो डाउनलोड करिए PHARMAROCKS. Android user Android app download करें, आईफोन यूज़र ऐप स्टोर से, लिंक हमने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दी है, तो ज़रूर से डाउनलोड करिए और एक्सेस करिए study material, test series and video lecture. कोई भी क्वेरी हो तो आप ये नंबर पे व्हाट्सएप करके क्वेरी सॉल्व कर सकते हैं कोर्स रिलेटेड। तो study material, test series and video lecture के लिए डाउनलोड करिए PHARMAROCKS Android application on Google Play, Apple iPhone app on App Store. Link आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। Good luck and all the best.